हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस न्यू व्लॉग पे। और आज मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा कि आपके पास जब आप अपनी खुद की इनकम जो रिसीव करते हो पर मंथ की, उसको किस तरीके से उसका यूटिलाइजेशन करना चाहिए। मतलब मैं अपने पैसे का मैनेजमेंट कैसे करता हूं, मैं अपने पैसे को यूज कैसे करता हूं, पर मंथ का जो भी मेरे पास में पैसा आता है उसको यूज कैसे करना चाहिए। मैं अपना जो तरीका होता है जो भी मैं यूज करता हूं वो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाला हूं अपने इस व्लॉग के माध्यम से। तो आशा करता हूं कि आप मेरा वीडियो पूरा देखेंगे। अगर मेरा वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन जरूर मिलेगी कि किस तरीके से आप लोग भी अपने पैसे का प्रॉपर यूटिलाइजेशन आप कर सकते हैं, किस तरीके से आप अपने पैसे का पूरे मंथ का जो पैसा आपको मिला उसको आप कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं। वो सारी चीजें जो है वो एक बाय स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता जाऊंगा कि किस तरीके से मैं अपने पैसे का प्रॉपर यूज करता हूं पर मंथ के बेसिस पे। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको मैं इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो इस वीडियो को देखा नहीं है, देखने के बाद अगर आप लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब मेरे चैनल पे जरूर करें, इतना तो चाहता ही हूं आपसे। तो दोस्तों सिंपल है कि जैसे अब हम बात कर लेते हैं कि जैसे अब आप कभी भी कोई बात कर रहे होंगे तो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए कि जब आप अपने money management system की शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले एक चीज़ हम डिसाइड करते हैं, वो होता है बजट। बजट का मतलब ये होता है, सपोज करिए कि जैसे मेरी सैलरी है लगभग आप मान के चलो मीडियम क्लास पीपल के जैसे, मतलब 20-25 हज़ार रुपये मेरी मंथली सैलरी है। अब मैं उसको कैसे इन्वेस्ट करूँ, कैसे उसका बजट तैयार करूँ, मैं देखता हूँ। सबसे पहले मैं देखूंगा कि अगर मेरा एक बच्चा है, सपोज करिए मैं अपने बजट पर बताऊँ, मेरा एक बच्चा है, ठीक है, तो मैं अगर अपनी इनकम को डिसाइड करूँ तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं घर पे पैसा लेके गया, घर पे पैसा लेके जाने के बाद में सबसे पहले मैं देखूंगा कि घर खर्च के अंदर कितना पैसा मेरा लगने वाला है, वो पहले मैं डिसाइड करूंगा, ठीक है। उसके बाद आप डिसाइड करो कि अपने बच्चे के एजुकेशन के ऊपर जो मंथली उसका जो एक्सपेंस होने वाला है वो कितना होने वाला है, वो डिसाइड करो, ठीक है। उसके बाद में आपको ये देखना है कि अगर सपोज करिए कि लगभग लगभग उसमें जो खर्च निकल गया उसके बाद में जो पैसा बच जाता है वो आपकी बेसिकली अगर जो एक्स्ट्रा जो सेविंग हो जाती है उसको कैसे यूटिलाइज करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो अब दोस्तों एक बात बात कर लेते हैं। जैसे अब मैं आपको बता दूं कि घर के खर्च के अंदर मेरा खर्चा हुआ, जैसे सपोज करिए 10,000 मेरा घर का खर्चा हुआ, उसमें सब आ गया, जैसे कि सब आटा दाल दही गेहूँ जो भी अपन चीज़ ला रहे हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ों का खर्चा हो गया। मतलब सारी जो बेसिक फैसिलिटीज़ चाहिए थी वो सारी चीज़ें इसमें आ गई। उसके साथ में घर के अंदर जो मतलब कोई क्लीनिंग के लिए लेडी आ रही है या सभी जो भी खर्चा है तो वो भी उसमें निकल गया। तो ये सारा खर्चा मिला के लगभग लगभग मेरा 10,000 आसपास पर मंथ का आया, अगर मेरी ये फैमिली है तो, ठीक है। मेरी फैमिली के अंदर हम लोग 5-6 लोग हैं, तो 5 लोगों के बेसिस पे मेरा ये 10,000 का एक्सपेंस अधिकतर हो सकता है। उसके अलावा मेरा एक्सपेंसेस हो गया बेसिकली मेरे बच्चे के एजुकेशन के बेसिस पे, तो पर मंथ की फीस अगर देखने जाए तो 5-6 हज़ार रुपये फीस भी हो जाती है। तो बेसिकली लगभग लगभग आप मान के चलो, तो मैं अपना एस्टिमेट मानता हूँ 7-8 हज़ार रुपये, तो 8-1 हज़ार रुपये एक एजुकेशन फीस पे अपन मान लिया, तो टोटल हो गया अपना लमसम 18,000 रुपीज़ हो गया, ठीक है। उसके बाद में 7-1 हज़ार रुपये बच गया। 7-1 हज़ार रुपये जो है मैं ये कोशिश करूंगा कि मैं अपने सेविंग करूं और उस सेविंग को मैं यूटिलाइज करूं अपनी LIC पे या इन्वेस्टमेंट करूं ताकि मेरा पैसा बढ़ सके, तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि इस तरीके से मैं अपने मैनेजमेंट करता हूँ। जैसे मेरी इनकम 25,000 है, उस 25,000 की इनकम में से मैंने इस पैसे को इस तरीके से यूटिलाइज किया ताकि थोड़ा सा क्या है कि मेरा सेविंग भी हो गई और मेरा पैसा जो मेरा एक्चुअल में रेगुलरिटी बेसिस पे जो मेरा खर्च आना चाहिए वो भी हो गया। अब पर्टिकुलर क्या कंडीशन रहती है कि सपोज करिए कभी कभार लाइट बिल्स भी आ जाते हैं, लाइट बिल तो अब आना ही है, तो लाइट अगर यूज हो रही है तो लाइट बिल भी आएंगे। तो लाइट का खर्चा बेसिकली मैं आपको बता देता हूँ। सपोज 25 है, 25 में 10 और 18 तो ये हो गया। 18 के बाद में अब मेरे पास में बच गया है टोटल 7,000। 7,000 में कभी कभार जैसे 2 महीने का बिल आता है हमारा, तो 2 महीने के बिल के बेसिस पे अगर सपोज करिए बिल आ जाता है कि कभी कभार 5-1 हज़ार रुपये बिल आ जाता है, तो 5-1 हज़ार रुपये वो बिल हो गया। तो बेसिकली मेरी सेविंग क्या हो गई, अगर एक मैं नॉर्मल पर्सन की तरह ट्रीट करूँ तो मेरी इनकम 25,000 मैंने अगर नॉर्मल बताया तो उस तरीके से मेरे पास में सेविंग बेसिकली बच जाती है 2,000, मतलब लमसम 2-3 मंथ्स की मेरी सेविंग कम से कम हो जाती है 10,000 to 15,000। तो 10,000 to 15,000 जो है वो काफ़ी होता है। उस तरीके से उसको इन्वेस्ट करें ताकि थोड़ा सा उसका प्रॉपर यूज भी हो सके और मनी भी प्रॉपरली मैनेज हो सके। तो इस सिचुएशन में मैं क्या करूंगा कि जैसे सपोज करिए कि मेरा ये बजटिंग बन गई, तो सपोज मैंने 3 महीने में सपोज करिए 10-15 हज़ार रुपये, 15,000 रुपये बचा लिया 5-5 हज़ार करके। तो उस सिचुएशन में मैं क्या करूंगा कि मेरा जैसे अकाउंट खुला हुआ है तो उस अकाउंट के अंदर जो है मैं अपना पैसा जो है वो वहां पे रख दूंगा। अब मैं वहां पे क्या करूंगा कि मैंने अपना जो भी पैसा आया टोटल जितना 15,000 आया तो मैंने उसको सेविंग के तौर पे वहां पे रख दिया। अब सपोज करिए कि अगर मेरा पैसा जो है वो साल 2 साल 3 साल के बाद में जो पैसा मेरा वो सेफ होके वो जब बढ़ा, कभी कुछ एक्स्ट्रा इनकम भी हो जाती है तो वो भी बच जाती है, तो वो भी मैंने अपने अकाउंट में डाल दी। तो उस सिचुएशन में क्या होता है, जब सेविंग आपकी पड़ी होगी ना, तो उस सिचुएशन में क्या है कि सपोज किसी भी टाइप का कोई भी खर्चा अपना आ गया, किसी भी टाइप से कोई भी छोटा मोटा भी कोई खर्चा आ जाता है, घर में भी कोई खर्च करना पड़े, तो उस सिचुएशन में आप अपनी सेविंग जो आपकी पड़ी है, जो आपके बैंक खातों में पड़ी है, उस सिचुएशन में सेविंग खातों से या जो अपने पैसा जो अपने खातों में पड़ा है उस खाते से जो सेविंग पैसा अपना पड़ा है उसको आप प्रॉपरली यूज भी कर पाओगे। आपको प्रॉपरली मैनेज करने में समझ में आएगा कि आपको किस तरीके से अपने पैसे को मैनेज करना चाहिए। तो इसी तरीके से मैं अपने पैसे को मैनेज करता हूँ हर साल। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ 4 स्टेप्स होते हैं, लेकिन बेसिकली हम अगर नॉर्मली कॉमन पीपल है तो हम 3 स्टेप फॉलो करेंगे जो money management के लिए बहुत जरूरी होते हैं, मतलब पैसे का कैसे मैनेजमेंट किया जाए। सबसे पहला होता है बजट। अपन को अपना बजट देख लो, जो बजट है उस हिसाब से डिसाइड करो कि किस तरीके से खर्चा होना चाहिए। दूसरा उसके बाद में होता है अपना स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर का मतलब होता है जैसे घर का ढांचा देखो, अब अपने घर में 5 लोग हैं तो 5 लोगों के हिसाब से खर्चा आएगा, 10 लोग हैं 10 लोगों के हिसाब से खर्चा आएगा। लेकिन अगर छोटी फैमिली है तो उसके अंदर बेसिकली अगर आपका खर्चा देखने जाओ तो पर मंथ का खर्चा मुझे लगता है कि लमसम 10-15 हज़ार रुपये आना चाहिए, 15,000 रुपये होना ही चाहिए। 15,000 रुपये में खर्च बेसिकली एक निकल जाता है अगर एक प्रॉपर तरीके से उसका मैनेजमेंट हो। उसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस जो होता है वो होता है सिस्टम। सिस्टम का मतलब ये होता है कि जैसे हर किसी पर्सन का, चाहे छोटे से छोटा आदमी हो, उसका एक बैंक खाता तो होता ही है। अब बैंक खाते से उसको प्रॉपरली किस तरीके से उसका पैसा यूज होना चाहिए, पैसा आया तो पैसा अगर सेविंग हो गई तो सेविंग को किस तरह से खाते में डाल दिया जाए, और खाते के अंदर पैसा जब बचा हुआ होगा तो उसका वो इंटरेस्ट के साथ में पैसा जुड़ता जाएगा तो आपका पैसा जो है वो बनता भी जाएगा।
तो दोस्तों यही सारे तीन स्टेप्स है बेसिकली जो मैंने आपको बताया। ये एक नॉर्मल पीपल, मतलब नॉर्मल एक इंसान जो होता है, सिंपल आदमी, उसको ये सारी चीज़ें जो है वो अपना money management करते हुए, मतलब मनी का प्रॉपर मैनेज करते हुए जिस तरह से उसको यूज़ करना है उसका मैनेजमेंट करने के लिए ये तीन प्रोसेस हमेशा एक इंसान को फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर ये फॉलो कर लेता है तो उस सिचुएशन में उसको ये समझ में आ जाता है कि एक्चुअल में पर मंथ उसको किस तरीके से अपने पैसे का यूटिलाइजेशन करना है और वो आसानी से उसको मैनेज भी कर सकता है। तो इसी तरीके से आपको भी अपने पैसे का यूज़ करना चाहिए और इसी तरीके से आप लोग सभी भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे लगता है कि मेरे इस वीडियो को देख के आपको थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन जरूर मिली होगी कि किस तरीके से आपको अपने पैसे का यूज़ करना है और किस तरीके से पैसे का यूज़ आप कर सकते हो। तो आशा करता हूँ कि आपको ये मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों हमेशा मैं कोई ना कोई अच्छी इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेके आता ही हूँ, आज भी अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। तो आशा करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक, कमेंट से सब्सक्राइब जरूर करें। एक सब्सक्राइब बनता है दोस्तों। Thank you guys, bye.